Bihar news में स्वागत है आपका दोस्तों, मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB live. दोस्तों आज हो चुका है 18 january दो हज़ार चौबीस, तो आज की पूरे bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें कि अगर आप नए आए हैं इस चैनल पर तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पूरे bihar ki Top news. दोस्तों आज Bihar news की शुरुआत टॉप हेडलाइन के साथ करते हैं। तो बात करते हैं कि मैं राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में नहीं जाऊंगा, लालू प्रसाद यादव ने साफ किया अपना रुख। बाईस जनवरी को जारी होगा राम मंदिर वाला पाँच सौ रुपये का नोट, वायरल हो रहे फोटो का सच जानकर के रह जाएंगे हैरान, आगे आपको बताएंगे विस्तार से। अयोध्या में बाईस जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा पर लगेगी रोक, हाईकोर्ट में याचिका दायर, लगाई आरोप। मोबाइल बनेगा चलता फिरता टीवी, बिना सिम और इंटरनेट के देख सकेंगे वीडियो, आगे आपको बताएंगे इस बारे में विस्तार। बिहार में कब घटेगी ठंड, कोल्ड वेव की चपेट में सूबे का ये जिला, मौसम विभाग का अलर्ट। जिन महिलाओं के लिए नीतीश ने बंद की शराब, अब उन्होंने ही कर दी बगावत, थाने का कर दिया घेराव। चुनावी साल में नौकरी और प्रचार, शिक्षक भर्ती में देश भर में नंबर वन राज्य बना बिहार, नीतीश और तेजस्वी की है सरकार। किडनी ट्रांसप्लांट के बाद दवा के लिए भी मिलेंगे पैसे, ऑपरेशन के बाद बैंक अकाउंट में आएगी राशि। सुशील कुमार मोदी का महागठबंधन सरकार पर हमला, बोले चुभने लगी दिल की कील, क्या ये है बड़ा दावा, आगे आपको बताएंगे विस्तार से। बिहार में लीजिए अब कश्मीर के डल झील का मजा, गंगा की लहरों पर मिलेगी तैरता हाउस बोट। एक्शन में आए D G P R S Bhatti, S H O को किया सस्पेंड, जाने क्यों हुई ये कार्रवाई। जानिए हेलीकॉप्टर से दुल्हन की विदाई का कितना आएगा खर्च, कैसे होगी बुकिंग, आगे आपको बताएंगे विस्तार से। इंडिया में सीट शेयरिंग को लेकर के हलचल तेज, विजय चौधरी और तेजस्वी यादव ने किया बड़ा अपडेट। राजद एम एल सी ने सी एम नीतीश कुमार को दिखाया आईना, कहा बिहार में नौकरी मॉडल के असली नायक तेजस्वी यादव।
शीतलहर का कहर जारी, आठवीं कक्षा तक के सभी स्कूल बीस जनवरी तक होगा बंद। वो दो मुद्दे जो नीतीश और बीजेपी के बीच बन रहे रोड़ा, कभी भी बन सकती है बात और पलट जाएंगे नीतीश। नीतीश कैबिनेट का फैसला, सरकारी गाड़ी से दुर्घटना पर मुआवजा तय, मौत होने पर अब मिलेंगे इतने पैसे। नीतीश सरकार की बड़ी पहल, अब बस खरीद पर सत्ताईस सौ बावन लाभुकों को मिलेगा पाँच पाँच लाख रुपए। बिहार बंगाल को लेकर के टेंशन में बीजेपी, दो सौ चालीस सीटें कमजोर, बदलनी पड़ी ये रणनीति। दोस्तों अब बात करेंगे विस्तार से, तो बात करते हैं कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और आर जे डी चीफ लालू प्रसाद यादव ने बुधवार यानी कि सत्रह जनवरी को कहा कि वे बाईस जनवरी को अयोध्या में होने वाले राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि मैं राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने के लिए अयोध्या नहीं जाऊंगा। हालांकि उन्होंने कार्यक्रम में शामिल न होने के लिए कोई विशेष कारण नहीं बताया है। प्राण प्रतिष्ठा समारोह बाईस जनवरी को अयोध्या में आयोजित किया जाएगा। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई अन्य नेता शामिल होंगे। समारोह में कई मशहूर हस्तियों को भी आमंत्रित किया गया है। इस दिन को देश भर के लिए ऐतिहासिक दिन माना जा रहा है। दोस्तों अब बात करेंगे कि बाईस जनवरी को राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होनी है, जो इसको लेकर के देश भर में उत्सव का माहौल है। लेकिन इस समारोह में पहले इंटरनेट पर अयोध्या और राम मंदिर को लेकर के तमाम तरह की पोस्ट वायरल हो रही है, जिनमें से कई फेक साबित हो रहे हैं। अब पाँच सौ रुपये के नोट की एक तस्वीर सामने आई है, जिसे लेकर के दावा किया जा रहा है कि नई सीरीज का ये नोट बाईस जनवरी को जारी किया जाएगा। इसमें महात्मा गांधी जी की जगह भगवान राम दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स पर पाँच सौ रुपये के नोट नए नोट को जो कथित तस्वीर वायरल हुई है। आपको बता दूं कि एक्स पर यानी कि ट्विटर पर पाँच सौ रुपये के नए नोट की जो कथित तस्वीरें वायरल हुई है, उसमें महात्मा गांधी, चश्मा और फिर लाल किला की जगह भगवान राम, राम मंदिर और धनुष बाण की तस्वीर दिखाई दे गई है। जहां इस तस्वीर को शेयर करके एक्स यूजर दावा कर रहे हैं कि ये नोट राम मंदिर के उद्घाटन के मौके पर यानी कि बाईस जनवरी को जारी किया जाएगा। वहीं पर फैक्ट चेक में ये दावा फर्जी पाया गया है। आपको बता दें कि भगवान राम की तस्वीर के वायरल हो रहे पाँच सौ रुपये की तस्वीर पूरी तरीके से फेक है। जब आप वायरल फोटो पर गौर फरमाएंगे तो आपको वहां पर रघु मूर्ति जीरो सेवन नाम का एक एक्स अकाउंट पर नजर जाएगा। जब देखा कि मामला तुल पकड़ रहा है तो फिर उन्होंने खुद कबूल किया है कि ये तस्वीर हमने ही एडिट की है और इसको पोस्ट की है। आपको बता दूं कि लोग इसको गलत मैसेज के तहत शेयर कर रहे हैं, जहां इसमें लोग ये समझ रहे हैं कि बाईस जनवरी को राम की तस्वीर वाली नोट जारी की जाएगी। मतलब इससे एक बात तो साफ हो गई है कि बाईस जनवरी को ऐसा कोई भी नया नोट जारी नहीं होने वाला है, क्योंकि इसे बनाने वालों ने खुद आकर के सफाई दी है। इसलिए बेवकूफ़ ना बने, किसी भी इन्फॉर्मेशन को शेयर करने से पहले उसकी अच्छी तरीके से जांच पड़ताल कर रहे हैं, उसके बाद ही आप उसको शेयर करें।
दोस्तों अब बात करेंगे कि अयोध्या में बाईस जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा समारोह पर रोक लगाने के लिए हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई है। जहां आपको बता दूं कि अयोध्या में बाईस जनवरी को राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह से जुड़ी हुई बड़ी खबर सामने आई है। हाईकोर्ट में प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम पर रोक लगाए जाने की मांग को लेकर के जनहित याचिका दाखिल की गई है। इलाहाबाद हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करके पी एम नरेंद्र मोदी के हाथों प्राण प्रतिष्ठा पर रोक की मांग की गई है। याचिका में शंकराचार्य की आपत्तियों का हवाला देते हुए इसे सनातन परंपरा के खिलाफ बताया है। आरोप है कि बी जे पी दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव का लाभ उठाने के लिए यह आयोजन कर रही है। गाजियाबाद के भोला दास की ओर से याचिका दाखिल की गई है। यह जनहित याचिका में कहा गया है कि प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम पर शंकराचार्य की आपत्ति है। कहा गया है कि पौष महीने में कोई भी धार्मिक कार्यक्रम आयोजित नहीं किए जाते हैं। जहाँ इसके अलावा मंदिर अभी पूरी तरीके से बना नहीं है। जहाँ अभी अपूर्ण मंदिर में किसी भी देवी देवता की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो सकती है। जहाँ इसके अलावा पी एम और सी एम योगी का इस प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल होना संवैधानिक के खिलाफ है। याचिका में कार्यक्रम को लेकर के चुनावी स्टंट कहा गया है। या इस जनहित याचिका पर हाईकोर्ट में शुक्रवार को सुनवाई हो सकती है। दोस्तों बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से नाराजगी की अटकलों पर आर जे डी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई भी बात नहीं है, ऐसा होता रहता है। उन्होंने इशारों में ही इन अटकलों को खारिज कर दिया है। वहीं इंडिया गठबंधन में आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर के सीट शेयरिंग के मुद्दे पर लालू प्रसाद यादव ने कहा है कि इतनी जल्दी सीट बंटवारा नहीं होता है। आर जे डी चीफ लालू प्रसाद यादव ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में जाने से भी इनकार कर दिया है। लालू प्रसाद यादव ने बुधवार को पटना में मीडिया से बातचीत की। इस दौरान उनसे ताज़ा राजनीतिक घटनाक्रमों को लेकर के सवाल किया गया। पत्रकारों ने उनसे पूछा है कि नीतीश कुमार से उनकी तनातनी की अटकलें चल रही है। मकर संक्रांति के मौके पर उन्होंने नीतीश कुमार को दही का टीका भी नहीं लगाया। लालू प्रसाद यादव ने जवाब में कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब होते रहता है, कुछ तय नहीं है। जब उनसे पूछा गया है कि इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग कब होगी, तो फिर लालू प्रसाद यादव ने कहा कि इतना जल्दी नहीं होता है। उन्होंने कहा कि सीट शेयरिंग पर सब काम हो रहा है। दोस्तों सोलह जनवरी के बाद भी बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक काम पर नहीं लौट रहे हैं। जब उन्होंने सामान्य प्रशासन विभाग को पत्र भेज करके अब तीस जनवरी तक अवकाश पर रहने की सूचना दी है। जब पहले उन्होंने सोलह जनवरी तक छुट्टी के लिए आवेदन लिया था। जब के के पाठक सिस्टम से नाराज बताए जा रहे हैं। जब पिछले दो दिन से लगातार के के पाठक को मनाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन शिक्षा विभाग के अधिकारी इस कोशिश में असफल रहे। के के पाठक की छुट्टियां सोलह जनवरी मंगलवार को खत्म हो रही थी। ऐसे में अटकलें लगाए जा रहे थे कि के के पाठक काम पर लौटेंगे या नहीं। जहां अब उन्होंने एक बार फिर से अपनी छुट्टियां बढ़ा दी है। जहां हाल ही में सोशल मीडिया पर एक पत्र वायरल हुआ था जिसमें के के पाठक के इस्तीफे की खबरें जोर पकड़ा था। हालांकि बाद में शिक्षा विभाग की ओर से स्पष्टीकरण दिया गया है कि के के पाठक सोलह जनवरी तक अवकाश पर रहेंगे। लेकिन अब जो ताज़ा जानकारी सामने आई है वो ये है कि के के पाठक अपनी छुट्टी को और ज़्यादा बढ़ा दी है। अब कारण क्या हो सकता है के के पाठक ही जाने, लेकिन खबर यह है कि के के पाठक अभी और लंबी छुट्टी पर है।
मोबाइल पर वीडियो, फिल्म या फिर टीवी चैनल देखने के लिए सिम कार्ड और इंटरनेट दोनों की ज़रूरत होती है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। यह देश भर में करोड़ों मोबाइल यूजर्स बिना रिचार्ज कराए मोबाइल पर टीवी का आनंद ले सकेंगे। ये संभव होगा डी टू एम तकनीक से। दरअसल देश में डायरेक्ट टू मोबाइल प्रसारण जल्द ही एक वास्तविकता बन सकता है, जिसमें मोबाइल उपयोगकर्ता बिना सिम कार्ड या फिर इंटरनेट कनेक्शन के वीडियो स्ट्रीम कर सकेंगे। यह सूचना एवं प्रसारण सचिव अपूर्वा चंद्रा ने एक प्रसारण सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि घरेलू डायरेक्ट टू मोबाइल टेक्नोलॉजी का परीक्षण जल्द ही उन्नीस शहरों में किया जाएगा और फिर इस उभरती प्रौद्योगिकी के लिए चार सौ सत्तर से पाँच सौ बिरासी मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम आरक्षित करने की जोरदार वकालत की जाएगी। जब पिछले साल शुरू हुआ पायलट प्रोजेक्ट, चंद्रा ने कहा कि वीडियो ट्रैफिक का पच्चीस से तीस प्रतिशत डी टू एम में हस्तांतरित होने से फाइव जी नेटवर्क की भी भीड़ कम हो जाएगी, या जिससे देश में डिजिटल बदलाव में तेजी आएगी। या पिछले साल डी टू एम तकनीक का परीक्षण करने के लिए पायलट यानी कि परीक्षण परियोजना बेंगलुरु करते हुए पथ और फिर नोएडा में चलाई गई थी। जय चंद्रा ने कहा कि डी टू एम तकनीक देश भर में लगभग आठ से नौ करोड़ टीवी डार, डार्क घरों तक पहुंचने में मदद करेगी। यह देश के अट्ठाईस करोड़ घरों में से केवल उन्नीस करोड़ के पास टेलीविज़न सेट है। जहां उन्होंने कहा कि देश में अस्सी करोड़ स्मार्टफोन है और फिर उपयोगकर्ताओं तक पहुंच वाली उनसत्तर प्रतिशत सामग्री वीडियो प्रारूप है। दोस्तों बिहार के अलग अलग जिलों में पड़ रही हड्डी गला देने वाली ठंड से हर कोई परेशान है, बदहाल है। जहाँ छोटे छोटे बच्चे को ठंड में स्कूल आने जाने में कितना सितम झेलना पड़ता होगा, सहज अंदाजा लगाया जा सकता है। स्कूली बच्चों की इस परेशानी का प्रशासन को भली भांति एहसास है। कुछ दिन पहले विभिन्न जिलों में प्रशासनिक स्तर से ठंड से बच्चों के बचाव के लिए सोलह जनवरी तक स्कूल में कक्षा आठ तक की पढ़ाई पर रोक लगा दी गई थी। जब एक बार जिला प्रशासन के स्तर से छुट्टी की इस अवधि को बढ़ाया जा बढ़ा दिया गया है, जो छोटे बच्चों के लिए बड़ी राहत वाली बात है। दोस्तों मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में कुल अठारह एजेंडों पर निर्णय लिया गया है। जहां नीतीश सरकार ने जातिगत जनगणना में जिन चौरानवे लाख गरीब परिवारों को चिन्हित किया गया था, उनको दो दो लाख रुपए की राशि देने पर सहमति बनी है। नीतीश सरकार का यह फैसला गेम चेंजर साबित होगा। जहां खास बात यह है कि इस राशि को तीन किस्तों में दिया जाएगा, जहां इसके लिए ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। सड़क दुर्घटना में मौत पर पाँच लाख रुपए मिलेंगे। वहीं पर सड़क दुर्घटना में जान जाने पर परिवार वालों को मिलने वाली राशि में इजाफा किया गया है। जहां सड़क दुर्घटना में जान जाने पर अब पाँच लाख रुपए मिलेगा, जहां पहले चार लाख रुपए की मदद मिलती थी। दोस्तों बिहार के सभी जिलों के एम I S प्रभारियों का वेतन बंद कर दिया गया है, जहां इनके द्वारा काम में लापरवाही बरतने के चलते कार्रवाई की गई है। एम I S प्रभारियों ने छात्र छात्राओं, शिक्षकों और फिर स्कूलों का प्रोफाइल अपलोड नहीं किया है, इस वजह से ये एक्शन हुआ है। वहीं बिहार शिक्षा परियोजना ने सभी जिलों के डी पी ओ और फिर जिला शिक्षा पदाधिकारी को भी चेतावनी दी है, जहां उन्हें पच्चीस जनवरी तक का अल्टीमेट दिया गया है। अगर तब तक काम पूरा नहीं होता है तो फिर उनका भी वेतन रोक दिया जाएगा।
दोस्तों जमुई के सांसद चिराग पासवान ने लोकसभा चुनाव से पहले मंगलवार यानी कि सोलह जनवरी को हाजीपुर में शक्ति प्रदर्शन करके दिखा दिया है कि उनकी ताकत कितनी ताकत है। तस्वीरों को देख करके यही कहेंगे कि कड़ाके की ठंड में इतनी भीड़ कैसे हो सकती है। यह तस्वीर नहीं बल्कि दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव से पहले शायद नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के लिए टेंशन है। हाजीपुर के अक्षयवट राय स्टेडियम में मंगलवार को चिराग पासवान की सभा थी। चिराग पासवान पटना से हाजीपुर में आयोजित कार्यक्रम में पहुंचे, लेकिन भीड़ में वे खुद ही फंसे रह गए। महात्मा गांधी सेतु से लेकर के लगभग पाँच किलोमीटर दूर तक हाजीपुर के सर्किट हाउस तक चिराग पासवान अपने समर्थकों की भीड़ को देख करके गदगद हो उठे। जब वे अपनी गाड़ी के ऊपर चढ़ गए और फिर हाथ जोड़ लिया। जब भीड़ की तस्वीरों को चिराग पासवान ने एक्स हैंडल पर शेयर किया है, लिखा है कि मेरे नेता मेरे पिता की कर्मभूमि हाजीपुर के अक्षयवट राय स्टेडियम में बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट संकल्प महासभा को संबोधित किया। इस कड़ाके की ठंड में आप सभी की इतनी बड़ी संख्या में भागीदारी ये सुनिश्चित कर रही है कि बिहार को फर्स्ट और बिहारियों को फर्स्ट बनाने के लिए हम सभी संकल्पित हैं। यह भरे मंच से चिराग पासवान ने कहा है कि मैं शेर का बेटा हूं, रामविलास पासवान का बेटा हूं, ना मैं झुकूंगा और ना ही टूट टूटूंगा। जब डरता तो मैं किसी से नहीं हूं, चाहे जितनी ताकत कोई लगा ले। जब कार्यक्रम की सबसे बड़ी बात यह है कि पहली बार मीडिया के सामने आकर के चिराग पासवान की मां रीना पासवान ने हाजीपुर की जनता से अपने बेटे चिराग पासवान के लिए आशीर्वाद मांगा है और कहा है कि मैं चाहती हूं कि चिराग पासवान को आप लोग अपना आशीर्वाद दें। दोस्तों बिहार में ठंड का टॉर्चर शुरू हो चुका है। जहां पिछले कुछ दिनों से ठंड का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है, जहां बढ़ता हुआ महसूस हो रहा है। सीमांचल में भी न्यूनतम पारा गिरा है। या ऐसे में बर्फीली पछुआ हवा की वजह से लोग ठिठुर रहे हैं, कांप रहे हैं। जब दरअसल शीतलहर के कहर से जनजीवन ठहर सा गया है, जबकि अररिया का न्यूनतम तापमान आठ डिग्री सेल्सियस पहुंच चुका है। जहां मौसम विभाग की ओर से जारी सूचना के मुताबिक अभी फिलहाल ठंड से राहत मिलने के आसार नहीं है। जब मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार अगले चौबीस घंटे में तापमान तापमान में दो डिग्री तक गिरावट आने की संभावना है। वहीं इस कड़ाके की ठंड की वजह से बाजारों में चहल पहल अपेक्षाकृत कम रही, पर ज़रूरी काम से लोग निकले। वैसे बिहार का अधिकतर इलाका सुबह दस बजे तक घने कोहरे में डूबा रहा, जब जबकि हाड़ कपा देने वाली ठंड से बचने के लिए लोग घरों में डूब के रहे। इस दौरान सड़क पर चीज़ें काफ़ी साफ दिखाई नहीं पड़ रही थी। उधर कोहरे से निकले पानी की ठंडी ठंडी बूंदें शरीर के उस हिस्से को छू रही थी जो कपड़ों से ढके नहीं थे, जहाँ कपड़ों पर भी ओस की बूंदें अपना असर दिखाती नजर आई। दोस्तों केंद्रीय राज्य मंत्री सह बक्सर सांसद अश्विनी कुमार चौबे ने लालू प्रसाद नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा है कि इन दोनों में कोई भी दम नहीं है, जब पलटनियां करने से भी अब कोई फायदा नहीं होगा। जय नीतीश कुमार के लिए बीजेपी का दरवाजा बंद है। एक दिवसीय दौरे पर मंगलवार को ऐतिहासिक किला मैदान के रामलीला मंच पर परशुराम चतुर्वेदी की श्रद्धांजलि सभा में अश्विनी चौबे पहुंचे थे, जहां लालू और नीतीश कुमार पर अश्विनी चौबे ने हमला करते हुए कहा कि ये लोग कब दही चूरा खाएंगे, कब एक दूसरे को गाली देंगे, कोई ठिकाना नहीं है, कोई ठीक नहीं है। इन लोगों का तो इतिहास रहा है। अश्विनी चौबे से पूछ रहा है कि पूछने पर कि क्या नीतीश कुमार की कौन सी ऐसी मजबूरी है कि लालू प्रसाद का आशीर्वाद जरूरी है, इस पर उन्होंने प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि वे तो उनके बल पर सरकार चला रहे हैं, इसलिए आशीर्वाद लेना चाहते हैं। लालू भी जानते हैं कि उनके यानी कि नीतीश के पेट में विषैला दांत है। दोस्तों देश के सबसे पुराने प्रमुख राजनीतिक दलों में से एक कांग्रेस पार्टी बिहार में अपना वजूद बचाने की जद्दोजहद कर रही है। देश की आज़ादी के बाद दो दशक तक हर लोकसभा और बिहार विधानसभा चुनाव में कांग्रेस दो तिहाई के आसपास सीटें प्राप्त करती रही है। यही वजह रही कि विधानसभा के शुरुआती तीन चुनाव साल उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन और उन्नीस सौ बासठ में पूर्ण बहुमत से कांग्रेस की सरकार बनी। पर पिछले तकरीबन साढ़े तीन दशक से बिहार की सियासत में कांग्रेस मुख्यधारा की भूमिका से बाहर है। <laughs> जहां कई ढाई दशक पहले इसने गठबंधन की सियासत में कदम रखा, लेकिन इसके बाद से कांग्रेस का ग्राफ और गिरता गया। जहां साढ़े तीन दशक से बिहार की सियासत में कांग्रेस मुख्यधारा की भूमिका से बाहर रही, जब गठबंधन ने जहां भाजपा को मजबूत किया, वहीं कांग्रेस का अपना आधार लगातार कमजोर होता गया। आज़ाद देश में पहला चुनाव साल उन्नीस सौ बावन में हुआ, जिसमें बिहार की बहत्तर प्रतिशत से अधिक सीटों पर कांग्रेस ने कब्जा जमाया। पर साल उन्नीस सौ सड़सठ के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को बिहार की तीन सौ अठारह में से एक सौ अट्ठाईस सीटें ही प्राप्त हुई। इस कारण साल उन्नीस सौ सड़सठ में पहली बार बिहार में गैर कांग्रेसी सरकार बनी, पर यह अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ में गिर गई। इसके बाद कांग्रेस ने गठबंधन की सरकार बनाई और भोला पासवान शास्त्री मुख्यमंत्री बने। एक साल बाद ही साल उन्नीस सौ उनसत्तर में मध्यावधि चुनाव हुए, जिसमें कांग्रेस ने पांच अन्य दलों के साथ मिलकर के सरकार बनाई। तब हरिहर सिंह मुख्यमंत्री बने। इस तरह सबसे पहले साल उन्नीस सौ अड़सठ और उन्नीस सौ उनसत्तर में कांग्रेस गठबंधन में आई। कांग्रेस को बिहार में गठबंधन की राजनीति उतनी फली नहीं और फिर उसके प्रदर्शन में लगातार गिरावट ही आती रही। यह वहीं गठबंधन की राजनीति में बिहार में भाजपा को बुलंदी पर पहुंचा दिया। आलम यह रहा है कि गठबंधन दल भी कांग्रेस को कमजोर कड़ी मान रहे मानते रहे और फिर अधिक सीट इस दल को देने में आनाकानी करने लगे। लगातार दूसरे दलों का सहारा लेकर के कांग्रेस चुनाव में उतरती रही और फिर अपना उसका अपना आधार कमजोर होता गया। जब वर्तमान में कांग्रेस को बिहार की चालीस में मात्र एक लोकसभा और फिर दो सौ तैंतालीस में मात्र उन्नीस विधानसभा की सीटें हासिल हुई है। एक समय ऐसा भी आया जब साल दो हज़ार दस में विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को सिर्फ डेढ़ प्रतिशत सीटें प्राप्त हुई। साल उन्नीस सौ चौरासी की लोकसभा और फिर उन्नीस सौ पचासी की विधानसभा चुनाव के बाद से बिहार में कांग्रेस लगातार पिछड़ती गई। उन्नीस सौ चौरासी लोकसभा चुनाव में बिहार की चौवन में अड़तालीस सीटें और फिर उन्नीस सौ पचासी की विधानसभा में तीन सौ चौबीस में एक सौ छियानवे सीटें कांग्रेस के खाते में आई थी। मगर इस स्थिति में फिर कांग्रेस राज्य में कभी नहीं लौट सकी। उन्नीस सौ चौरासी के पहले के लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस का प्रदर्शन बिहार में ऊपर नीचे होता रहा। जब पार्टी ने लोकसभा चुनाव उन्नीस सौ बावन में पैंतालीस, उन्नीस सौ चौहत्तर में इकतालीस, उन्नीस सौ बासठ में उनचालीस, उन्नीस सौ सड़सठ में चौंतीस और उन्नीस सौ इकहत्तर में उनतालीस सीटों पर जीत हासिल की थी।
आपातकाल के बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में हुए चुनाव में पार्टी का खाता तक नहीं खुला, लेकिन साल उन्नीस सौ अस्सी में हुए लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को तीस सीटें मिली। उन्नीस सौ चौरासी के बाद से कांग्रेस बिहार के लोकसभा चुनाव में अब तक ढाई अंक भी नहीं पहुंच पाई है। दोस्तों के के पाठक की शक्ति का मंगलवार को बेगूसराय में असर दिखा, जब बायोमेट्रिक जांच में पकड़ी गई बी पी एस सी पास फर्जी शिक्षिका को देर शाम गिरफ्तार कर लिया गया है। जहां शिक्षा विभाग को फर्जी शिक्षकों की नियुक्ति से संबंधित कई शिकायतें मिली थी। इसके बाद विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने बड़ा आदेश दिया था। अब हर एक शिक्षक की जांच कराई जा रही है कि कोई फर्जी रूप से नियुक्त तो नहीं है नहीं हुआ है। जब बेगूसराय जिला शिक्षा कार्यालय में चल रहे बायोमेट्रिक जांच के दौरान ही मंगलवार को एक शिक्षिका नुमा कुमारी फर्जी पाई गई तो फिर उसे तत्काल गिरफ्तार कर लिया गया है। यह जानकारी के अनुसार बेगूसराय में बी पी एस सी द्वारा आयोजित शिक्षक नियुक्ति परीक्षा ट्राई एक वन में, में पास होने के बाद विद्यालय में फर्जी तरीके से बहाल एक शिक्षिका को मंगलवार को बायोमेट्रिक जांच के दौरान पकड़ लिया गया है। प्रथम चरण में नियुक्त शिक्षकों के लिए चल रहे जांच के दौरान उसे पकड़ा गया है। जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय में चल रहे वेरिफिकेशन के दौरान फोटो नहीं मिलने पर संदेह के आधार पर पकड़ा गया है। फिंगरप्रिंट का भी मिलान नहीं होने पर डी एम को इसकी सूचना दी गई। डी एम के आदेश पर उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। दोस्तों खरमास खत्म होते ही बिहार में राजनीतिक अटकलबाजी बढ़ गई है। जब केंद्रीय मंत्री और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पशुपति कुमार पारस ने संकेत दिया है कि जनवरी के अंत तक नीतीश कुमार की जे डी यू वापस में एन डी ए में आ सकती है। पारस ने कहा है कि खरमास खत्म हो गया है, अब सही समय का इंतजार है। जब महीने के अंत तक जो होगा बिहार के लिए अच्छा होगा। उन्होंने कहा है कि समय बलवान होता है, आदमी नहीं। जब इस समय नीतीश उलझन में है, लेकिन वे फैसला लेंगे और फिर वे राज्य के लिए अच्छा होगा। जब दो दिन पहले पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने भी कहा था कि जो भी परिवर्तन होगा वह राज्य हित में होगा। जब पशुपति कुमार पारस ने यह भी कहा है कि हमारा एन डी ए गठबंधन और मजबूत होगा। उन्होंने ये भी दावा किया है कि नीतीश कुमार के एन डी ए में वापसी के बाद विपक्षी इंडिया गठबंधन पूरी तरीके से बिखर जाएगा। जब उनसे पूछा गया है कि इसका मतलब जनवरी के अंत तक नीतीश कुमार की एन डी ए में वापसी हो जाएगी, तो उन्होंने एक बार फिर से कह, कहा कि व्यक्ति नहीं बल्कि समय बलवान होता है और समय का इंतजार कीजिए। आपको बता दूं कि ये कोई मौका पहला मौका नहीं है जब नीतीश कुमार को लेकर के पशुपति कुमार पारस की ओर से ऐसा बयान सामने आया है। जय इससे पहले सितंबर दो हज़ार तेईस में भी उन्होंने कहा था कि नीतीश कुमार अगर एन डी ए में वापस आते हैं तो फिर उनका स्वागत है। दोस्तों बिहार में बी पी एस सी द्वारा आयोजित शिक्षक भर्ती परीक्षा में दो लाख से ज़्यादा नौकरी का दावा नीतीश तेजस्वी की सरकार कर रही है। वहीं चुनावी साल में नीतीश सरकार इस नौकरी को बड़ा मुद्दा बनाने की कोशिश कर रही है। इसके लिए मंच से लेकर के सोशल मीडिया के जरिए प्रचार किया जा रहा है कि सरकारी नौकरी देने के मामले में बिहार में दे, बिहार देश में अव्वल राज्य बन गया है। वहीं इस शिक्षक भर्ती परीक्षा में दूसरे राज्यों के अभ्यर्थियों को भी मौका दिया गया है और फिर बड़ी संख्या में दूसरे राज्य के अभ्यर्थी शिक्षक बनने में सफलता पाई है। दूसरे राज्यों के अभ्यर्थियों को मौका दिए जाने से बिहार के कुछ युवा युवतियां नाराज बताए जा रहे हैं, या उनके लिए भी सरकार ने सूचना जारी की है कि भर्ती परीक्षा पचासी प्रतिशत बिहारी नियुक्त हुए हैं, जबकि पंद्रह प्रतिशत में ही देश के बाकी के राज्य के अभ्यर्थी है। यानी कि बिहार के युवाओं का ज़्यादा नुकसान नहीं हो रहा है, बल्कि जिनमें क्वालिटी है उनका ही चयन हो रहा है। आपको बता दूं कि तेजस्वी यादव और आर जे डी ने दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में दस लाख सरकारी नौकरी देने का वादा किया था, पर कुछ सीट कम होने की वजह से महागठबंधन की सरकार नहीं बन पाई थी। पर दो हज़ार बाईस के अगस्त माह में बी जे पी का दामन छोड़ करके नीतीश कुमार महागठबंधन के साथ आए थे, तो फिर उन्होंने स्वतंत्र दिवस स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर पंद्रह अगस्त को दस लाख सरकारी नौकरी और फिर दस लाख रोजगार देने का वादा किया था और फिर उसके बाद बिहार में सरकारी नौकरी के लिए प्रक्रिया को तेज कर दी गई है। जब बी पी एस सी के साथ ही सरकारी नौकरी की भर्ती करने वाली अन्य संस्थान भी तेजी से परीक्षा लेकर के परिणाम जारी कर रहे हैं। दोस्तों, मुख्यमंत्री चिकित्सा सहायता कोष के अंतर्गत अब गुर्दा प्रत्यारोपण यानी कि किडनी ट्रांसप्लांट के बाद प्रत्येक मरीज को दवा के लिए भी अनुदान की राशि दी जाएगी। जहां राज्य कैबिनेट ने इससे जुड़े हुए प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। आपको बता दें कि बिहार के ऐसे नागरिक जिनकी वार्षिक आय ढाई लाख रुपए तक है, जब उन्हें गुर्दा प्रत्यारोपण के लिए तीन लाख रुपए तक की राशि दी जाती है। अब ऐसे मरीजों को सफल प्रत्यारोपण के बाद नियमित दवा सेवन के लिए दो लाख सोलह हजार का अनुदान भी दिया जाएगा। ऑपरेशन के बाद प्रथम वर्ष के लिए छः छः माह पर लाभार्थी के खाते में दो किस्तों में राशि का भुगतान किया जाएगा। राज्य सरकार के स्वामित्व वाले बीमा रहित मोटर वाहनों से हुई दुर्घटना में मृतक के परिवार वालों को पाँच लाख तथा गंभीर रूप से घायल होने पर ढाई लाख रुपए मुआवजा दिया जाएगा। कैबिनेट ने परिवहन विभाग के इस प्रस्ताव को ही हरी झंडी दे दी है। राज्य सरकार के स्वामित्व वाले वाहनों का बीमा नहीं होता है, जहां ऐसे में इन सरकारी गाड़ियों से दुर्घटना पर परिवार वालों को मुआवजा नहीं मिल पाता था। जब अब सरकार के नए फैसले से सरकारी गाड़ियों से दुर्घटना होने पर भी परिवार वालों को, पीड़ित परिवार वालों को मुआवजा राशि देने का निर्णय लिया गया है। दोस्तों, बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने एक बार फिर से महागठबंधन की सरकार को लेकर के बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा कि जे डी यू और आर जे डी के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। अपने बयान जारी करते हुए सुशील कुमार मोदी ने कहा कि डील की कील अब चुभने लगी है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार अठहत्तर विधायकों की पार्टी आर जे डी की कृपा पर मुख्यमंत्री हैं। लालू प्रसाद यादव जब चाहे उन्हें हटा करके अपना बेटे को मुख्यमंत्री बना सकते हैं। दोनों के बीच डील भी यही हुई थी। आगे बी जे पी नेता सुशील कुमार मोदी ने कहा कि नीतीश कुमार इस बार मकर संक्रांति पर लालू राबड़ी आवास गए, लेकिन वहां केवल सात मिनट रुके। लालू प्रसाद ने उनसे दूरी बनाई रही और फिर दही का टीका भी नहीं लगाया। जब दोनों दलों के बीच सब कुछ ठीक नहीं है, जब कार्यकर्ता का मनोबल ना टूटे, इसलिए जे डी यू के मंत्री नीतीश कुमार को बिहार का भविष्य बता रहे हैं, जबकि स्वयं मुख्यमंत्री बिहार का भविष्य तेजस्वी यादव को बता चुके हैं। बिहार के मुख्यमंत्री पर निशाना साधते हुए सुशील कुमार मोदी ने कहा कि दो हज़ार बीस में नीतीश कुमार पचहत्तर विधायकों वाली भारतीय जनता पार्टी की कृपा से मुख्यमंत्री बने थे, जबकि उनकी पार्टी के पास सिर्फ चौवालीस विधायक थे। वे पहली बार दो हज़ार एक में भी सड़सठ विधायकों वाली बीजेपी की कृपा से मुख्यमंत्री बने थे। आपको बता दें कि मकर संक्रांति पर सोमवार को नीतीश कुमार राबड़ी आवास पर गए थे, जहां वहां से दस मिनट के लिए अंदर से ही वो निकल गए, जब पैदल ही पहुंचे थे, जिसको लेकर के खूब बयानबाजी हुई थी। या इसी दौरान पत्रकारों से बातचीत में आर जे डी के विधायक ने सवालों के जवाब में ये कहा कह दिया है कि नीतीश कुमार लालू के आशीर्वाद से मुख्यमंत्री बने हैं। अब इसी बयान को लेकर के सुशील कुमार मोदी ने तंज कसा है और आर जे डी और जे डी यू पर हमला बोला है। दोस्तों, बिहार में तैरता हुआ घर बनाया गया है। जी हाँ, अब तक आप लोगों ने जमीन पर घर देखे होंगे, पानी में तैरता हुआ घर आप शायद ही कभी देखे होंगे। मुझे लगता है कि नहीं देखे होंगे। आप देखें या नहीं देखे हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। लेकिन आपको बता दूं कि अगर आप नहीं देखे हैं तो अब आपको ये घर दिख जाएगा बिहार में। जी हाँ, बिहार में ये अनोखा घर बिहार के आरा जिला के इंजीनियर के बेटे इंजीनियर बेटे प्रशांत कुमार ने बनाया है। आपको बता दें कि लोगों को अब कश्मीर का मज़ा बिहार में ही मिलेगा। जी हाँ, आपको बता दें कि स्थानीय संसाधनों से इस हाउस बोट को तैयार किया गया है। गंगा नदी के ऊपर आधुनिक सुविधाओं से लैस फ्लोटिंग हाउस में आप डल झील के हाउस बोट जैसा आनंद ले सकते हैं, उठा सकते हैं। यह फ्लोटिंग हाउस प्राकृतिक सामग्री के इस्तेमाल से बना है, जो जो ठंड के मौसम में गर्म और सर्दियों के मौसम में घर में अंदर ठंड का महसूस एहसास होता है। यह ठेठ बिहारी मिजाज में जलवायु परिवर्तन के अनुरूप बनाया गया ये हाउस बोट आरा मुख्यालय से महज पंद्रह किलोमीटर की दूरी दूर महोले में तैयार हुआ है, जहाँ यही गंगा तट पर इसे तैरता हुआ देखा जा सकता है। जहाँ इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए इंजीनियर प्रशांत कुमार और उनकी टीम ने इस खूबसूरत हाउस बोट का निर्माण किया है। इंजीनियर प्रशांत कुमार ने स्थानीय पत्रकार को बताया है कि इस हाउस बोट को करीब छः लाख रुपए की लागत से बनाया गया है। उनकी टीम अब एक लाख रुपए से लेकर के डेढ़ लाख रुपए तक में ऐसे कुछ बोट का निर्माण करने की योजना पर काम कर रहे हैं। इंजीनियर प्रशांत कुमार ने बताया है कि इसमें तमाम संसाधन प्राकृतिक और फिर स्थानीय हैं, जहां इसमें गाय के गोबर से बनी ईंट, पुआल, मिट्टी, सुर्खी चूना और फिर बांस के बल्ले जैसे कई प्राकृतिक सामग्रियों का उपयोग किया गया है। वहीं घर के अंदर और फिर बाहर की सजावट को हस्तनिर्मित शिल्प की मदद से खूबसूरती से सजाया गया है। जब पानी में तैरते इस हाउस बोट में आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित दो बड़े फूस के कमरे बने गए हैं बनाए गए हैं। इंजीनियर प्रशांत कुमार ने कहा है कि इस हाउस बोट में एक बड़े परिवार के खान पान को ध्यान में रखते हुए एक बेहतरीन किचन और फिर मोटर पंप से सुसज्जित बायो टॉयलेट के साथ एक बड़ा आंगन भी बनाया गया है। इस हाउस बोट में लगभग छः से सात लोग आराम से रह सकते हैं। ये घर गंगा नदी के बीचों बीच भी जा सकता है। जो उन्होंने कहा कि सुरक्षा की दृष्टि से ये हाउस बोट पूरी तरीके से मानक के अनुरूप है। मल्टी ड्रीम तकनीक के कारण डूबने की संभावना ना के बराबर है।
दोस्तों बिहार में शराबबंदी कानून लागू है, जहां बिहार के अंदर कहीं भी शराब पीना या फिर इससे जुड़ा हुआ किसी भी तरीके का कोई भी कारोबार करना गैर कानूनी माना जाता है। इसको लेकर के कठोर सजा का भी प्रावधान किया गया है। इसके बावजूद भी जिसे इस कानून की देखभाल की जिम्मेदारी दी गई थी वही इसमें सेंधमारी करने लगा है, जिसके बाद ये मामला पुलिस महकमे के आला अधिकारियों के पास पहुंचा और फिर काफ़ी जांच पड़ताल के बाद एक्शन लिया गया है। दरअसल बिहार शराब मामले में D G P R S Bhatti ने बड़ी कार्रवाई की है। शराब मामले में दोषी पाए जाने के बाद मोतीपुर थाने के पूर्व थानाध्यक्ष इंस्पेक्टर कुमार अमिताभ को सेवा से बर्खास्त कर दिया गया है। जनवरी दो हज़ार उन्नीस में गुप्त सूचना के आधार पर मद्य निषेध इकाई ने अमिताभ के आवास पर छापेमारी की थी, जहां पर शराब पाई गई थी। पुलिस मुख्यालय के अनुसार तेरह जनवरी दो हज़ार उन्नीस को गुप्त सूचना के आधार पर अपराध अनुसंधान विभाग के मद्य निषेध इकाई ने मोतीपुर थाने के तत्कालीन थानाध्यक्ष कुमार अमिताभ के आवास आवासीय परिसर में छापेमारी की थी। इसमें आंगन के बरामदे में भारी मात्रा में शराब रखी गई थी। बरामद शराब को ले विभिन्न कांडों का सैंपल बताया, लेकिन मिलान करने पर दो सौ छियासठ बोतल यानी कि छियानवे दशमलव दो मिलीलीटर शराब का अंतर पाया गया। बताया जाता है कि अमिताभ के कमरे की तलाशी के दौरान छियानवे हज़ार सात सौ रुपये भी बरामद किए गए हैं। इसके बाद शराब तस्करों से मिलीभगत, थाना डायरी लंबित रखने, कमरे से छियानवे हज़ार नकद पाए जाने, पश्चिम रुखी के मुखिया जगन्नाथ राय से संपर्क रखने और फिर उनके गलत कामों में सहयोग करने आदि आरोप में इंस्पेक्टर कुमार अमिताभ पर विभागीय जांच हुई और उसको आज बर्खास्त कर दिया गया है। दोस्तों यदि आप भी अपनी शादी को यादगार बनाने के लिए आप भी अपनी दुल्हन की विदाई हेलीकॉप्टर से कराना चाहते हैं तो आप बेहद आसानी से अपनी इस चाहत को पूरा कर सकते हैं। अब आपके लिए हेलीकॉप्टर बुक कराना उतना ही आसान है जितना शादी के लिए किसी कार को बुक कराना है। अब आपके मन में सबसे बड़ा सवाल उठ रहा होगा कि कार तक तो ठीक बात है, लेकिन हेलीकॉप्टर की बुक करने में कितना खर्च आएगा। यदि जेब खर्च की इजाज़त देती है तो फिर बुकिंग कहां से होगी और शादी की रौनक बनाने के लिए हेलीकॉप्टर कितने समय तक आपके पास रहेगा। हेलीकॉप्टर के लिए किसी खास इजाज़त की भी ज़रूरत पड़ती है। बद्री हेलीकॉप्टर का संचालन करने वाले प्रवीण जैन का कहना है कि शादी के अलावा किसी कार्यक्रमों के लिए हेलीकॉप्टर का किराया प्रति घंटे के हिसाब से होता है। जब वहीं शादी में हेलीकॉप्टर के बढ़ते प्रचलन को देखते हुए ज़्यादा एविएशन कंपनियां दुल्हन की विदाई के लिए अपने पैकेज फिक्स कर रखे हैं। चार लाख रुपए से दस लाख रुपए के बीच उपलब्ध ये पैकेज गंतव्य की दूरी और फिर सीट कैपेसिटी के आधार पर होती है। उन्होंने बताया है कि फिलहाल उनकी कंपनी दिल्ली, एन सी आर और फिर हरियाणा के लिए पाँच सीटर हेलीकॉप्टर चार लाख पचास हजार रुपये में उपलब्ध करा रही है। जहां वहीं उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर या फिर उसके सीमावर्ती इलाके का किराया करीब छः लाख रुपए है। यदि दुल्हन को पंजाब के अमृतसर और फिर जालंधर से दिल्ली एन सी आर में लाना है तो फिर आपको करीब पाँच लाख रुपए खर्च करने होंगे। इसी तरह बनारस से दिल्ली एन सी आर का किराया करीब नौ लाख रुपए है। प्रवीण जैन के अनुसार पैकेज के तहत हेलीकॉप्टर दो घंटे की अवधि के लिए उपलब्ध कराया जाता है। यह सामान्यतः लोगों की चाहत होती है कि विदाई से ठीक पहले हेलीकॉप्टर उनकी बताई जगह पर पहुंचे और फिर वहां बहू को उसमें बैठा करके वे वहां से रवाना हो जाएं। यदि किन्हीं कारणवश हेलीकॉप्टर को अधिक समय तक रुकना पड़ता है तो फिर उसके लिए प्रति घंटा के दर से हेलीकॉप्टर का अतिरिक्त भुगतान कराना पड़ता है। ये अतिरिक्त किराया हर कॉर्पोरेट का अलग अलग है। अब सवाल यह है कि कैसे और कहां से ये बुकिंग होंगी, तो आपको बता दूं कि अब आपकी जेब इजाज़त देती है तो फिर आपके लिए अगला सवाल आता है कि हेलीकॉप्टर की बुकिंग कहां से और कैसे होगी। तो आपको बता दूं कि इसके लिए आप ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन हेलीकॉप्टर की बुकिंग कर सकते हैं। जहाँ अलग अलग सेक्टर के अलग अलग हेलीकॉप्टर ऑपरेटर हैं। यदि आप ऑनलाइन हेलीकॉप्टर बुक कराना चाहते हैं तो फिर आप कई प्रमुख ट्रेवलिंग साइट्स ये सुविधा उपलब्ध करा रही रही है। या वहीं यदि आप हेलीकॉप्टर की बुकिंग ऑफलाइन कराना चाहते हैं तो आपको दिल्ली एयरपोर्ट के टर्मिनल वन के सामने स्थित जी फाइव बिल्डिंग में जाना होगा। जहाँ इस बिल्डिंग में लगभग सभी प्रमुख एविएशन कंपनी के दफ्तर हैं जो आपको किराए में हेलीकॉप्टर उपलब्ध कराती है। अब सवाल यह है कि प्रक्रिया क्या पूरी करनी होती है, तो आपको बता दूं कि कैप्टन योगेश गुप्ता के अनुसार हेलीकॉप्टर की लैंडिंग और फिर टेक ऑफ के लिए दो तरह की इजाज़त चाहिए होती है। जब पहली इजाज़त एयरफोर्स की तरफ से दी जाती है और फिर दूसरी इजाज़त एयरपोर्ट अथॉरिटी या फिर स्थानीय प्रशासन से लेनी होती है। हालांकि इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह की सभी इजाज़त लेने की जिम्मेदारी हेलीकॉप्टर ऑपरेटर खुद उठाते हैं। दोस्तों, इंडिया गठबंधन में सीटों का बंटवारा अभी तक नहीं हुआ है। जब बिहार में अटकलबाजी का दौर अभी भी जारी है। जब कांग्रेस यही कह रही है कि उन्हें सीटों के बंटवारे को लेकर के कोई भी जल्दबाजी नहीं है। वहीं नीतीश कुमार के करीबी वित्त मंत्री विजय चौधरी बार बार कह रहे हैं कि जल्द से जल्द सीटों का बंटवारा हो जाना चाहिए। मंत्री विजय चौधरी ने मंगलवार को पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान उन्होंने सीट शेयरिंग पर खुलासा खुल करके बात की है। उन्होंने बताया है कि सीट शेयरिंग को लेकर कि इंडिया गठबंधन के घटक दलों में कोई नाराजगी नहीं है। जब इस दौरान उन्होंने नीतीश कुमार की लीडरशिप की खूब तारीफ की है। जब विजय चौधरी ने कहा है कि बिहार की जनता ने नीतीश कुमार के नेतृत्व पर भरोसा किया और फिर उनको अपना समर्थन दिया है। यह नीतीश कुमार ने जो वादा किया था कि न्याय के साथ काम करेंगे, वे उन्होंने पूरा किया। नीति आयोग की रिपोर्ट भी में भी ये दिख रहा है। राम मंदिर को लेकर के विजय कुमार चौधरी ने कहा है कि बचपन से ही वे राम मंदिर जाते रहे हैं और उनके घर में भी राम मंदिर है। ऐसे में अभी राम मंदिर जाना क्यों महत्वपूर्ण हो गया है। बिहार के उप मुख्यमंत्री और आर जे डी नेता तेजस्वी यादव ने महागठबंधन में फूट की खबरों पर प्रतिक्रिया दी है। तेजस्वी यादव ने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि महागठबंधन पूरी तरीके से एक है और फिर जनता महागठबंधन के साथ खड़ी है। तेजस्वी यादव ने इस दौरान बी जे पी पर भी तंज कसा है। उन्होंने कहा कि बी जे पी के लिए कोई भी स्कोप नहीं है। डिप्टी सी एम ने यह भी कहा है कि बिहार ने दो लाख से ज़्यादा नौकरियां देकर के वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है।
दोस्तों लोकसभा चुनाव की सीट शेयरिंग की फाइनल लिस्ट आने से पहले महागठबंधन के नेताओं के बीच जुबानी जंग जारी है। भाई वीरेंद्र के बाद अब राष्ट्रीय जनता दल के एम एल सी और पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के मुंह बोले भाई सुनील कुमार सिंह ने बिना नाम लिए सी एम नीतीश कुमार को आईना दिखा दिया है। जब उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा है कि कोई भी कहीं भी कुछ भी डिंग डांग कर ले, लेकिन सच्चाई तो यही है कि बिहार में नौकरी मॉडल के असली नायक तेजस्वी यादव यही है। उन्होंने महज सत्तर दिनों में चुनावी वादे के अनुरूप करोड़ों बच्चों के भविष्य संवारने के उद्देश्य से कुल एक ही दो लाख सत्रह हजार बेरोजगारों को सरकारी नौकरी प्रदान करके एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड स्थापित कर दिया है। यहाँ सुनील सिंह ने आगे लिखा है कि कहने का अभिप्राय यह है कि तेजस्वी यादव द्वारा किया गया वादा कोई चुनावी जुमला नहीं था। दरअसल मंगलवार को जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश कार्यालय में बिहार सरकार के मंत्री और सी एम नीतीश कुमार के करीबी विजय चौधरी ने आ, मीडिया के सवालों के जवाब बातचीत के दौरान कहा था कि हमारी सरकार बिहार में नौजवानों को रोजगार उपलब्ध करा रही है, हम लोग इसे अभियान के रूप में चला रहे हैं। केवल शिक्षा विभाग में ही दो लाख लोगों को नौकरी दी गई। या वहीं इसके बाद मंगलवार को शाम को ही नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में हर गरीब परिवार के सदस्यों को दो दो लाख रुपए रोजगार के लिए देने के फैसले पर मोहर लगा दी गई है। इसके बाद R J D M L C Sunil Kumar Sunil Singh ने का ये बयान सियासी गलियारों में खूब वायरल हो रहा है। सोमवार को राजद विधायक भाई वीरेंद्र ने सी एम नीतीश कुमार पर टिप्पणी की थी। मीडिया से बातचीत करने के दौरान उन्होंने कहा था कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के आशीर्वाद से ही नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बने हैं। जब बिहार सरकार और फिर महागठबंधन में राजद बड़ा भाई है, जब राजद के पास उनसत्तर विधायक हैं, जब छोटे भाई नीतीश कुमार राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव के आशीर्वाद से ही मुख्यमंत्री बने हैं। दोस्तों बिहार में खेती करने वाले किसानों के लिए एक अच्छी खबर सामने आ रही है। ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक बिहार सरकार बिहार के किसानों को मुख्यमंत्री बागवानी मिशन योजना के अंतर्गत नब्बे प्रतिशत की सब्सिडी दे रही है। जहाँ इसका लाभ लेने के लिए किसान आवेदन कर सकते हैं। खबर के अनुसार सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री बागवानी मिशन योजना के अंतर्गत प्लास्टिक कैरेट्स एवं लेनो बैग पर नब्बे प्रतिशत का अनुदान उपलब्ध कराया जा रहा है। इसका लाभ लेने के लिए राज्य के किसान ऑनलाइन के द्वारा आवेदन की प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं। वहीं इसके अलावा बिहार में राष्ट्रीय बागवानी मिशन एवं मुख्यमंत्री बागवानी मिशन योजना के तहत गेंदा फूल की खेती करने के लिए किसानों को सत्तर प्रतिशत की सब्सिडी दी जा रही है। जहां इसके लिए सरकार ने इकाई लागत चालीस हजार रुपये तय निर्धारित किया है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसके लिए आवेदन कैसे करें, तो आपको बता दूं कि आप इसका सब्सिडी का लाभ लेने के लिए उद्यान निदेशालय कृषि विभाग की आधिकारिक website portal W W W dot horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर जाएँ। वहां पर जाने के बाद आप ऑनलाइन के द्वारा आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहाँ तक। कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं आए तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय बिहार।